Hello guys, welcome to the Mining Gyan. Mining Gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। और लगातार एक के बाद एक नोटिफिकेशंस आते जा रहे हैं। बीसीसीएल ने तो निकाला ही, इसी के साथ ही अपना MPPSC ने जो MINING INSPECTOR की VACANCY निकाली थी वो VACANCY से रिलेटेड भी नोटिफिकेशन आज जारी कर दिया गया है। इस नोटिफिकेशन में मैं आगे बताने से पहले आपको बता दूं कि आज के इस वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं बेसिकली कि नोटिफिकेशन क्या था ये देख लें, उसके बाद यह भी देख लें कि आखिर उससे रिलेटेड क्या सिलेबस है, क्या एग्जाम पैटर्न है और कब आपका एग्जाम होगा और कहाँ एग्जाम होगा, ये सारी डिटेल्स आज की इस वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो को अंत तक तो जरूर ही देख लेना, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या क्या चीजें दी गई हैं। तो सबसे पहले तो ये आपका दिया हुआ था, पहले नोटिफिकेशन आया था इसमें आपका MINING INSPECTOR का, ठीक है। ये नोटिफिकेशन ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया था क्या नोटिफिकेशन है, जिसमें कि आपका जो VACANCY दिया गया था टोटल आपका ये जो वैकेंसीज थी ये दी गई थी खनि निरीक्षक की, कितनी वैकेंसीज आपकी यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पे अलग-अलग वैकेंसीज दी गई थी, जिसमें से कि आपका टोटल 19 पद जो थे आपके खनि निरीक्षक के थे, ठीक है। मुख्य भाग में आपका 17 प्लस आपका प्राविधिक भाग का जो था तो वो 2 था, ठीक है, बैकलॉग का मिला के तो टोटल 19 वैकेंसीज यहाँ पे निकली थी, जिसमें से कि जनरल के लिए 6 वैकेंसीज थी। अब इसके जो निकाली गई थी VACANCY, इसके रिगार्डिंग बीच में आपका एक एग्जाम प्लान और सिलेबस आया। इस एग्जाम प्लान और सिलेबस में आपको बताया गया कि जो आपका जनरल अवेयरनेस वाला या जीके वाला पोर्शन है उसमें क्या-क्या चीजें पूछी जाएंगी और टोटल ये आपका 50 प्रश्न इसमें होने वाले हैं, ठीक है। 50 क्वेश्चंस का ये होने वाला है, हर क्वेश्चन 3 नंबर का है, आपका 150 नंबर का पूरा पेपर होगा, ठीक है। उसके बाद आपके 100 क्वेश्चंस होंगे टेक्निकल वाले, जो कि या तो जियोलॉजी वाले हैं तो जियोलॉजी के क्वेश्चंस रहेंगे, अगर माइनिंग वाले हैं तो माइनिंग के क्वेश्चंस रहेंगे। हर क्वेश्चन 3 मार्क्स कैरी करता है, टोटल आपका 300 मार्क का यह पेपर होगा। टोटल 3 घंटे का आपका क्वेश्चन पेपर होने जा रहा है, ठीक है। अब ये जो आपका दिया गया है तो आपका 150 क्वेश्चन 450 नंबर के होंगे। उसके बाद आता है साक्षात्कार का, जिसमें कि आपका इंटरव्यू वगैरह होना है, 50 नंबर का इंटरव्यू, तो टोटल 500 के बेसिस पे आपका जो है तो चयन किया जा रहा है, 500 मार्क्स के बेसिस पे 3 घंटे का पेपर होने वाला है आपका, ठीक है। अब आपका यहाँ पे उससे रिलेटेड थोड़ी बहुत और जानकारी दी थी कि भाई आपका 3 नंबर का एक क्वेश्चन है तो आपका माइनस मार्किंग भी रहेगा, इसमें 1 नंबर का माइनस मार्किंग इसमें दिया जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये पूरी चीजें दी थी और फाइनली इसके द्वारा जो है तो आपका सिलेबस दे दिया गया था। तो ये आपका नॉन टेक का जो सिलेबस था ये दिया गया था, मध्य प्रदेश का इतिहास वगैरह, स्वतंत्रता आंदोलन वगैरह, है ना, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर पढ़नी थी नॉन टेक में।
ये नॉन टेक वगैरह आपका दे दिया था, ठीक है। History, culture and literature of MP, उसके बाद geography of Madhya Pradesh, politics and economy of Madhya Pradesh, and इसके बाद आपका था current events of international, national and MP and information and communication technology, ये सारी चीजें आपकी दी थी। दूसरा जो पार्ट था सेक्शन बी, जिसमें कि आपका टेक्निकल पोर्शन होने जा रहा है, वो टेक्निकल पोर्शन में आपका जियोलॉजी का जो है तो सिलेबस यहाँ पे प्रोवाइड करा दिया गया था इसके द्वारा स्टार्टिंग में, ठीक है। फिर जियोलॉजी का बस का सिलेबस दिया था तो लगा कि माइनिंग वाले क्या ही पढ़ेंगे, जियोलॉजी में कितना ही पढ़ेंगे, है ना। तो इसलिए इसने अपने इस सिलेबस को रिवाइज किया और जियोलॉजी के साथ साथ जो है तो माइनिंग वाला जो सिलेबस है वो भी अपलोड कर दिया था, mining technology A, mining technology B, जिसमें कि आपका माइनिंग मेथड्स वगैरह, साइट सिलेक्शन टेक्निक्स वगैरह, drilling, blasting, shaft sinking, open cast mining, underground mining, ये सारी चीजें थी। थोड़ा सा इसमें जियोलॉजी का भी पोर्शन डाला गया था, आपका जो जियोलॉजी का पोर्शन है और सर्वेइंग का था, ठीक है। एंड इसके साथ ही आपके सर्वेइंग के methods, mine management and legislation वाला पूरा पोर्शन था यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद माइन एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग, जिसमें कि आपका माइन एनवायरमेंट से रिलेटेड वेंटिलेशन बेसिकली, ठीक है, और प्योर वेंटिलेशन ये आपका दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आपका टोटल सिलेबस था जो कि आपका दिया गया था। अब हाल ही में इसके द्वारा एक और नोटिफिकेशन जारी किया गया। उस नोटिफिकेशन में इसने बताया कि आपका एग्जाम कब होना है और कैसे होना है। आपका एग्जाम बेसिकली इस नोटिफिकेशन में बोल रहा है कि ओएमआर शीट पे आपका एग्जाम लेगा एंड इंदौर में आपका जो है तो एग्जाम होने के चांसेस हैं। एंड जो परीक्षा की तिथि दी, दी गई है आपका उनतीस नौ दो हजार चौबीस को आपका परीक्षा की तिथि दी गई है। इस दिन आपका पेपर होगा दोपहर बारह बजे से लेकर शाम को तीन बजे तक पेपर होने जा रहा है। एंड आपका एडमिट कार्ड आपको मिल जाएगा इक्कीस सितंबर दो हज़ार चौबीस को आपका एडमिट कार्ड मिल जाएगा, ठीक है। तो जिन्होंने अभी तक तैयारी स्टार्ट की या नहीं की, की करने के बाद बंद कर दिया है, तो जल्दी से तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। दो महीने का बस समय बचा हुआ है, तो इस दौरान आप अच्छी तैयारी अपनी अभी भी कर सकते हैं, हाथ से कुछ नहीं निकला है, ठीक है। तो जल्दी से अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, जिसको जहां भी जैसे जरूरत हो। अगर कोचिंग ज्वाइन करना है तो हमारा एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से भी आप तैयारी कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो या आपको इसी तरीके की और जानकारी जल्दी से जल्दी चाहिए हो तो माइनिंग ज्ञान के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना एंड बेल आइकन को दबा देना ताकि नोटिफिकेशन तुरंत ही मिल जाए। Till then all the best and thank you so much. Good night everyone.